सबसे आगे लिदर चांग सुरेश जी, सबसे पहले आपको मिलवाते हैं अधनान के एक अनोके से तो गुरू अधनान, सबसे पहले आप किस से मिलवाएंगे? सुरेश जी, सबसे पहले मैं आपका तारूफ कराना जाओंगा एक बहुत नहायती टालेंटिट बच्चे से जिसका नाम है निलादरी कॉलकाता के रहने वाला है, कुछ लोग उसको रॉस गुलव बुलाते हैं और कुछ लोग जो हैं उसको मीनी किशोर कुमार बुलाते हैं उसकी गाईकी में आपको मनना डेजी की भी आवाज और अंदाज महसूस होगा तो बाकी जो है उसको खुद अपनी गाईकी के जरीए वो खुद ही अपना तारूफ करा देगा तो निलादरी आईए तो निलादरी आज आप कौन सा गाना गाने वाले हैं मैं आज सर का गाया हुआ हुदूर इसकादर भीना गाने वाला हूँ ओके तो निलादरी आज आज आप कौन सा गाना गाने वाले हैं सबसी बहले तौन से इजाजit लो किवन अचे दो आख माला बालो यद्थ मेel इतना है यद्धार येग्दम कि भूदन दोटेघ क stipend टिशे झार्वार टिंट इतना Сबसक्षा निसकी तब दी कीत बांने शर्डून हुजूर इस कदर भी ना इतराक चलिये हुजूर इस कदर भी ना इतराक चलिये खुले आमा चलना लहरा के चलिये हुजूर इस कदर भी ना इतराक चलिये कोई मन चलागर भकर लेगा चलिये हुजूर इस कदर भी ना इतराक चलिये हुजूर इस कदर भी ना इतराक चलिये बरके जुनफों में कनिया लगाने अगर बरके जुनफों में कनिया तो क्या अपने जुन पे छटक दी जिलेगा हुजोरिस कदर भी ना इत्रा के चली खुने आमा चलना लहरा के चली हुजोरिस कदर भी ना इत्रा के चली हुजोरिस कदर भी ना इत्रा के चली हुजोरिस कदर भी ना इत्रा के चली जोर्दार तालिया तो सबसे पहले निलादरी सुरेज जी से पूछते हैं सुरेज जी कैसा लगा आपको निलादरी का ये परफॉरमंस क्या कहूं मेरी तो बोलती बंदो गई इस उमर में तो ऐसा गाना बड़ा मुश्किल होता है तुमने मेरे से भी अच्छा गाया तुम लग शापित गंधर्व हो तुमारा पिछले जनम का लेके आये हो तुम उस वक्त तुमारी गाने की इच्छा पूरी नहीं हुई है तो अभी तुम गंधर्व बनके पैदा हुए हो इस सबसे बड़ा उपरवले का करम है बहुत बढ़िया गाया थैंक यू सेर्ड बहुत बढ़िया गाया थैंक यू सुरेज जी और अब गुरूस को बूचते हैं गुरू कैलाश वाके जो सुरेज जी ने बोला है शत्प्रतिशत सही कथन किया है क्योंकि ये लोग बड़े पुराने सादक हैं ये लोग हमारे लिए प्रशिक्षन केंदर का सुरूप है और यदि वो इतनी हंबल नैस और इतनी बड़पन से उन्होंने कितनी बड़ी बात बोली कि उनसे भी अच्छा आपने गाया ये उनके विचार हैं जो हिर्दै से आये हैं ये इसका मतलब यह निकिए आपने उनसे अच्छा गा दिया है लेकिन निलादरी संगीत के और सुरों के महासागर आपको ऐसा वारा कॉंप्लिमेंट दें तो मैं तो मतलब कुछ ना ही कहूं और उस कॉंप्लिमेंट का समझ लीजिए सेलिब्रेशन करूं मनी मन खुश हूँ गाउं बजाउं और सब को रिजाउं आपकी खातिर आपकी खातिर अल दे बैस सबसे पहले मैं सुरेश जी आपसे इजाज़त लूँगा मैं खुद कुछ कहने की शुक्रिया निलादरी ने आज जो परफॉर्म किया है वो मुझे लगता है इसके अभी तक के जितने भी परफॉर्मेंसे हुए है उन में बेस्ट परफॉर्मेंसे हैं ये भी एक परफॉर्मेंस एड़ होगा वो इसलिए क्योंकि इस गाने को बहुत नाप तोल के गाया अपने बहुत ही सुकून के इस्तखलाल के साथ गाया बहुत ही चैन के साथ में गाया तो एक दम सूधिंग लगा बहुत अच्छा लगा तो मैं सिर्फ इतना काऊंगा कि मुझे फखर है इस बात का कि उनको आपका गाना अच्छा लगा बहुत है बीनलादरी, इतने गुरी और इतने बड़े गायक के सामने उनका इतना खुबसूरत का गीत गाना और उसे निबाज अने खुबसूरती से बहुत बड़ी बाती थंग्य। थे हमें कोपहत यह थे हुआ कि और अ कर दो अ